सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूले नमस्कार, वेल्कम टू सास्पूम रेसिपीज आज हम बना रहे हैं मुर्ग मुसल्लम मुर्ग मुसल्लम का मतलब है होल चिकन यानी साबुत मुर्ग यह एक मुगलाई डिश है जो सारी दुन्या में फेमस और पॉपिलर है यह बहुत ही मज़िदार और लजीज रेसिपी है जो बनाने में आसान है मुल्क मुसल्लम को फ्राई किया जाता है लेकिन हम इस डिश को हेल्दी रखेंगे और अवन में रोस्ट करेंगे ताके कम तेल का इस्तिमाल हो चलिए शुरू करते हैं हमारी रेसिपी इसके लिए हमें चाहिए होल चिकन 1.5 केजी हंग कर्ड यानी चक्का दही 3 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट 2 टेबल स्पून हरा धन्या और पुदीना जाइपल पौडर 1 चाव थाई टीस्पून इलाइची पौडर 1 चाव थाई टीस्पून दालचिनी पौडर 1 चाव थाई टीस्पून गरम मसाला पौडर 1 टीस्पून नमक स्वाद नुसार काला नमक 1 टीस्पून एक लीम्बू का रस, लाल मिर्च पाउडर एक टी स्पून, फ्रेश लाल मिर्च पेस्ट एक टेबल स्पून, सौन पाउडर एक टी स्पून, धन्या पाउडर एक टेबल स्पून, तेल मैरिनेशन के लिए दो टेबल स्पून, रोस्टेड बेसन का आटा एक टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, एक टी स्पून, पिंच ओफ फूड कलर मुर्क मुसल्नम के लिए हमें खास सीजनिंग बना रहे हैं उसके लिए हमें चाहिए अमचूर पाउडर, साबुद धन्या, अजवैन, जीरा और रेड चिली फ्लेक्स चिकन की कैविटी में हम डालेंगे दो साबुद प्याज, दो उबले अंडे, हरा धन्या, पुदीना, लीमू के दो स्लाइस और बटर की टुक्रिया सबसे पहले हम मुर्क मुसल्नम के लिए सीजनिंग रेडी करेंगे उसके लिए हमें चाहिए साबुद धन्या, जीरा, अजवैन, इन सब को हम अच्छी तरह सेख लेंगे, रोस्त कर लेंगे अब इसी में हम डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स और अमचूर पौडर और इनको दरदरा पीस कर एक बाजू रख लेंगे सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे हम लेंगे हंग कर्ड्स, इसमें डालेंगे चिली पेस्ट, चिली पाउडर, तालचीनी पाउडर चाइफल पाउडर, इलाइची पाउडर, सौट पाउडर, गरमसाला पाउडर, नीम्बू का रस डालेंगे हम नमक स्वादा निसार, हरा धनिया और पुदीना, धनिया पाउडर चुटकी भर लाल फूड कलर, अब हम डालेंगे अधर लैसन की पेस्ट, अब इन सब मसालों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे, डालेंगे भुना हुआ पेसन का आटा, डालेंगे टेल, इससे हमारी चिकन सौफ्ट और मॉइस्ट होगी, अब हम हमारे पॉल चिकन को इन मसालों में अच्छी तरह मैरिनेट करेंगे, इन मसालों को अच्छी तरह से कोट करेंगे, हमारी चिकन अच्छी तरह मसालों से कोट हो गई है, अब हम इसको कम से कम दो घंटों के लिए फ्रिज में मैरिनेट करने के लिए रख देंगे, अगर आपके पास समय ज्यादा हो तो आप चार से पांच घंटे मैरिनेट कर सकते हैं, हमारी चिकन मैरिनेट हो चुकी है, चलिए आगे की प्रोसीजर करते हैं, चिकन को हम इस तरह हैलोजन अवन की रैक पर रखेंगे, इसकी स्किन में हम बटर की टुकुडियों को इस तरह से इंसर्ट करेंगे, इस से हमारी चिकन सॉफ्ट और मॉइस्ट बनेगी, स्टमक की कैविटी में हम डालेंगे साबुद प्याज, उबले अंडे, नीम्बू के वेजिस, और फ्रेश हर्ब्स यानी हरा धन्या और पुदीर, अब हम चिकन की टांगों को इस तरह धागे से बान देंगे, और चिकन के वूपर तेल जिजल करेंगे, चिकन को रखेंगे हम हैलोजन आवन में, टेमपरेचर सेट करेंगे हम 200 डिग्री सेल्सियस और रखेंगे हम 20 मिनिट के वे, अब हम चिकन को टर्न करेंगे और फिर से 20 मिनिट के लिए 180 डिग्री सेंटीक्रेट पर रख देंगे, हमारी चिकन अब अच्छी तरह पप गई है, अब हम इसको फिनिशिंग टाचिस देते हैं, यह धागा जो हमने बांधा था वो निकालेंगे, सीसिंग का पौडर जो हमने बनाया था वो स्प्रिंख फिल करेंगे, अब डालेंगे इस पर चाट